हाई फ्रेंज वेलकम टो इसके गुल्ड रेसिपीज अक्सर मैंने देखा कलाकन सभी बहुत पसंद करते हैं और आज मैं आप से शेयर करने वाली हूं मेंगो और कलाकन से बनने वाली एक बहुत सुंदर दिखने वाली मिठाई और इसको मैंने नाम दिया है मेंगो कलाकन रोल तो फ्रेंज देर किस बात के चल्दे से देखते हैं इसकी रेसिपी तो यह है वो कलाकन जिसके step by step recipe मैंने पिछले एपिसोड में शेयर की थी इसे घर में ही बनाई है काफी आसानी से बन जाता है और बहुत ही स्वाधिश्ट रखता है यह कलाकन एकदम ताजा ही बनाया है इसलिए काफी गरम है इसे एक प्लेट पे डाल कर फैला लेते हैं जिससे कि यह थंडा हो जाएगा लगफख 5 मिनिट हो चुके हैं कलाकन एकदम थंडा हो चुका हैं अब एक दो बड़े साइस के आम ले लेंगे और इसका छिलका आधे साइट से उतार लेंगे अब ध्यान से देखी इस आम की एकदम पतली स्लाइसेस निकाल रहे हैं इसी तरह से सारी स्लाइसेस तयार करेंगे आम की स्लाइस पर थोड़ा सा कलाकन रखेंगे और हलके हातों से से फोल्ड करेंगे और एक प्लेट में रखते जाएंगे फ्रेंस ध्यान रहें कि आम की स्लाइसेस एक दिखने वाले स्वादिष्ट मेंगो कलाकन रोल्स अगर आपको यह रेसीपी पसंद आई हो तो ऐसी ही और रेसीपीज देखने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए